हेलो मेरे प्यारे विद्यार्थियों, कैसे हो आप सभी लोग? उम्मीद कर रहा हूं कि सब लोग अच्छे होंगे और एकदम अच्छे तरीके से अपनी पढ़ाई कर रहे होंगे। जैसे कि सारे बच्चों को पता है, हम एग्जाम सीरीज लेके आए हैं बच्चे। पूरी की पूरी जो टीम Abhipsa है इस एग्जाम सीरीज के अंदर बहुत मेहनत लगा रही है बच्चे आपके लिए। आपको सिर्फ दो चीजें यहाँ पे महत्वपूर्ण काम आपको करने होंगे। पहला जो महत्वपूर्ण काम बच्चे, आपको एकदम जी लगा के पढ़ाई करनी होगी। सारे जो है आपके कंटेंट हम जो है डिलीवर कर रहे हैं, सारे जो टॉपिक्स हम लोग कवर कराने बैठे वो आपको प्रॉपरली टाइम टू टाइम जो है रिवाइज करना होगा, पढ़ना होगा अच्छे तरीके से। दूसरी महत्वपूर्ण काम बच्चे, आपको जो है ये जो वीडियो लेक्चर है अपने दोस्तों तक क्या करना है, फैला देना है, शेयर कर देना है, ठीक है। साथ ही साथ बच्चे, आप जो इन बच्चों को ये जो है थोड़ा सा अच्छा लग रहा होगा, ठीक है, ये जो कंटेंट बच्चे हम लोग दे रहे हैं वो अच्छा लग रहा हो तो क्या करेंगे बच्चे, लाइक करेंगे और बच्चे अपने दोस्तों तक शेयर करेंगे। और जिस टॉपिक के अंदर किसी भी बच्चे को दिक्कत आओगी या फिर कोई क्वेरी होगी, ठीक है, तो वो क्या करेंगे बच्चे, कमेंट सेक्शन में जाके हमको जो है सजेस्ट कर सकते हो, या फिर बच्चे कोई भी दिक्कत होगी तो वो वहां पे क्वेश्चंस पूछ सकते हो, ठीक है बच्चे। तो सारे बच्चों की बातें एकदम बहुत अच्छे से क्लियर हुई। तो हम लोग पढ़ रहे थे बेटा, हम लोग चैप्टर नंबर थ्री पढ़ रहे थे, विद्युत वैद्युत रसायन पढ़ रहे थे बेटा। इसके अंदर जो है हम लोग जो है बहुत ही ज्यादा important topic electrochemical cell, galvanic cell जिसे हम बोलते हैं, डैनियल सेल जिसे हम बोलते हैं, वोल्टिक सेल जिसे अपन बोलते हैं, वो वो जो कंसेप्ट है बेटा पूरा का पूरा ओवरऑल बहुत तगड़े तरीके से हमने फोड़ा फाड़ी मचा रखे थे एकदम भैया मस्त लेवल पे हम लोग उसको पढ़े हुए हैं। उसके दो लेक्चर है बच्चे, वो दो लेक्चर अगर आप देख लिए तो आपके पांच नंबर, ठीक है, अगर एग्जाम्स के अंदर वो क्वेश्चन आए तो आपके पांच नंबर आपके हाथों में होने वाले बच्चे, ठीक है, आप वो पांच नंबर बहुत ही अच्छे तरीके से ले सकते हो प्यारे बच्चों, ठीक है। उसी प्रकार से मैं आज और जो है एक नए टॉपिक के साथ आपके साथ मिलने आया हूं बच्चे। क्या आज टॉपिक करने वाले, आज हम जो बच्चे मानक हाइड्रोजन इलेक्ट्रोड करने वाले, क्या सर, मानक हाइड्रोजन इलेक्ट्रोड पढ़ने वाले हैं आज इस लेक्चर में, ठीक है। ये भी बच्चे सेम लेवल पे इंपॉर्टेंट है, सेम लेवल पे मैं किसी को इंपॉर्टेंस जो है नहीं ज्यादा दे रहा हूं बच्चे, लेकिन मैं ये बोल रहा हूं, एब्सोल्युटली ये बोल रहा हूं बच्चे कि ये जो है मानक हाइड्रोजन इलेक्ट्रोड और गैल्वेनिक सेल, ये दो जो टॉपिक है सेम लेवल पे जो है इंपॉर्टेंट है, सेम लेवल पे इंपॉर्टेंट है। और साथ ही साथ जो है मोस्ट इंपॉर्टेंट अगर मैं बात कर दूं बेटा, ये तीनों जो है मोस्ट इंपॉर्टेंट जो क्वेश्चंस है तीनों की बात करूंगा बच्चे, मैं किसी को जो हायर प्रायोरिटी नहीं दे रहा हूं, ठीक है। ये जो तीनों कॉन्सेप्ट है बेटा, हाँ बच्चे, तो मैंने क्या किया है प्रायोरिटी के ऑर्डर पे ही ये सारे तीन क्वेश्चन निकाले हैं। बाकी पढ़ने के लिए बहुत सारी चीजें हैं, लेकिन मैंने ये तीन ही क्वेश्चन किया क्योंकि ये तीन ही क्वेश्चन आपके बोर्ड के पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट है। क्लियर सारे बच्चों को बहुत अच्छे से समझ आया होगा। अब थोड़ा सा बढ़ते हैं बच्चे, हम जो है मानक हाइड्रोजन इलेक्ट्रोड आज करने वाले। मानक हाइड्रोजन इलेक्ट्रोड जो पढ़ने से पहले बच्चे अपन को क्या पढ़ना होगा, इलेक्ट्रोड विभव के बारे में जानना होगा। क्या सर, इलेक्ट्रोड विभव, इलेक्ट्रोड विभव क्या होता है सर? इलेक्ट्रोड विभव के बारे में कुछ सुना सुना तो लग रहा है लेकिन हमको जो है समझ में नहीं आ रही इलेक्ट्रोड विभव क्या होता है। सारे बच्चों का है थोड़ा सा काम हो जाओ, थोड़ा सा शांति बनाए रखो भैया, यहाँ पे सारी चीजें यहाँ पे समझ आने वाली। देखो भैया क्या होगा, इलेक्ट्रोड विभव जो होता है ना प्यारे बच्चों, इलेक्ट्रोड विभव जो होता है वो क्या करेगा बेटा, दो जी है दो एक होता है लिक्विड, ठीक है, एक क्या होता है बेटा लिक्विड, जो सॉल्यूशन अपन जो है Electrochemical Cell के अंदर पड़े हुए हैं, जो हमारा जिंक सल्फेट था, जो सॉल्यूशन था, वहां पे क्या होता है पॉजिटिव चार्ज आ जाता है। क्या होता है बच्चे, पॉजिटिव चार्ज आ जाता है। और उसी पॉजिटिव चार्ज में बच्चे हमारा जो जिंक का रॉड था वो डिप था, रखा हुआ था। अब रखे होने के कारण बच्चे उसमें जो इलेक्ट्रॉन जो है आते हैं, इलेक्ट्रॉन रहते हैं, zinc two sorry Z N जो प्लस टू चार्ज था, Z N plus two charge जो है सॉल्यूशन के अंदर आ जाते हैं, जिससे वो जो हमारा जो सॉल्यूशन है जिंक सल्फेट का वो जो है पॉजिटिवली चार्ज हो जाता है। क्या होता है बच्चे, पॉजिटिवली चार्ज हो जाता है, ये अपन पढ़े हुए हैं, ठीक है। उसके साथ ही साथ बच्चे जो जिंक जो है डिप्ड रहता है, जो रखा हुआ रहता है, वहां पे क्या होता है बेटा इलेक्ट्रॉन आ जाते हैं, इलेक्ट्रॉन एकत्रित आ जाते हैं, हो जाते हैं। तो इलेक्ट्रॉन के कारण ही उस इलेक्ट्रोड के अंदर, उस छड़ के अंदर नेगेटिव चार्ज जो है जनरेट हो जाती है। मतलब भैया वहां पे रॉड के अंदर जो है नेगेटिव चार्ज और उस सॉल्यूशन में पॉजिटिव चार्ज, मतलब दोनों के बीच में पोटेंशियल डिफरेंस क्रिएट होता है। क्या बच्चे, पोटेंशियल डिफरेंस क्रिएट होता है, विभवांतर जो है क्रिएट हो जाती है, बन जाती है। तो विभवांतर के कारण ही क्या होता है बच्चे, वहां पे इलेक्ट्रिसिटी का फ्लो जो है पॉसिबल हो पाता है। क्लियर सारे बच्चों को ये बातें एकदम अच्छे तरीके से सारे बच्चों को क्लियर, क्लियर हुआ होगा। तो भैया इलेक्ट्रोड विभव क्या होता है, अगर हमारे पास दो इलेक्ट्रोड है, क्या बच्चे दो इलेक्ट्रोड है, तो दोनों इलेक्ट्रोड के जो चार्जेस होंगे वो अलग अलग होने वाले हैं, उसी को हम लोग क्या बोलेंगे बच्चे, सेपरेट होने वाले, इसके जो चार्जेस होने वाले सेपरेट होने वाले हैं, उसी को अपन बोलेंगे इलेक्ट्रोड विभव। क्या बोलेंगे बच्चे, इलेक्ट्रोड विभव। और एक पॉइंट आपको मैं याद दिला देता हूं बच्चे, ठीक है, एक पॉइंट आपको मैं याद दिला देता हूं, मैं वहां पे बताना भूल गया था, फिलहाल अभी ये सुन लो बच्चे। वो जो इलेक्ट्रॉन फ्लो होता है, इलेक्ट्रॉन जो फ्लो होता है एनोड से, ठीक है, एनोड से जो इलेक्ट्रॉन फ्लो होता है वो किसके, वो किसके जो है वाहक होते हैं। अगर मैं बोलूं भैया तो वहां पे ईएमएफ होता है। क्या होता है बच्चे, ईएमएफ, इलेक्ट्रोमोटिव फोर्स बोलते हैं हम लोग, विद्युत वाहक बल कार्य करता है। विद्युत वाहक बल क्या करता है बच्चे, एज क्या होता है वो कैरी करता है। क्या करता है बेटा, कैरी करता है, किसको, चार्ज को, इलेक्ट्रॉन को क्या करता है, कैरी करते जाता है। जैसे हमारे पास जो एक गाड़ी होती है ना भाई, एक गाड़ी होती है, वो गाड़ी क्या करता है, एक पैसेंजर, सॉरी बस की बात एग्जांपल ले लेते हैं, वो बस क्या करता है, पैसेंजर को लेके जाता है। तो हमारा पैसेंजर कौन है, वो इलेक्ट्रॉन हमारा पैसेंजर है, और बस क्या है बच्चा, वो ईएमएफ है। ईएमएफ क्या है, उस इलेक्ट्रॉन को लेके जाता है जिंक से, जिंक से कॉपर की साइड लेके जाता है। तो जब भी एग्जाम में आए ईएमएफ, ठीक है, ईएमएफ पूछा जाए बच्चे तो आपको कंफ्यूज नहीं होना है ईएमएफ क्या होता है, ठीक है, सारे बच्चों को क्लियर हुई। चल बच्चे इस कंसेप्ट पे आते हैं। देखो बच्चा अपन जो है इलेक्ट्रोड विभव पढ़ने वाले, इलेक्ट्रोड विभव मैंने जैसे कि मैंने आपको बताया, तो इलेक्ट्रोड विभव को बच्चे हम लोग दो केसेस में बात कर सकते हैं। विद्युत रासायनिक सेल के अंदर बच्चे अपन ने दो केसेस पढ़े थे, एक ऑक्सीडेशन हाफ सेल और दूसरा जो होता है बेटा इस साइड में जो होता था रिडक्शन हाफ सेल बोलते थे उसको, ठीक है, अपचयन, अपचयन अर्ध अभिक्रिया बोलते थे, अपचयन सॉरी अपचयन अर्ध, ठीक है, अर्ध अपचयन अभिक्रिया बोलते थे। क्या बच्चे, अर्ध अपचयन अभिक्रिया बोलते थे। इस साइड जो होता था अर्ध ऑक्सीकरण अभिक्रिया होता था। क्लियर सारे बच्चों को, ठीक है। लेफ्ट साइड पे भैया ऑक्सीडेशन होता था, राइट साइड पे रिडक्शन होता था। इतने सारे बच्चों को क्लियर है, ठीक है। अब देखो भैया यहाँ पे मैं दो केसेस लेके आया हूं, दो जो है स्थितियां लेके आया हूं, इस दो स्थितियों में आपको समझ आएगी सारी की सारी चीजें, ठीक है। देखो भाई लेफ्ट साइड की मैं बात करूं, लेफ्ट साइड में क्या होता है, ऑक्सीडेशन होता है। ऑक्सीडेशन मतलब होता है ऑक्सीकरण, ठीक है। यहाँ पे कंफ्यूज नहीं है, जो जो मैं english टर्म यूज करूंगा ना बेटा उन सारे के मीनिंग्स मैंने बताए हुए हैं, क्या क्या चीजें होती है। लेकिन अगर जिन बच्चों को समझ नहीं आ रहा होगा तो थोड़ा सा समझने की कोशिश कीजिएगा।
क्लियर सारे बच्चों को? तो देखो भाई केस वन की मैं अगर मैं बात करूं तो केस वन में क्या होता है, ये देखो हमारे पास अगर कोई मेटल हो, कोई मेटल रहता है तो कोई मेटल क्या करेगा भैया, एक इलेक्ट्रॉन लूज करेगा, इलेक्ट्रॉन लूज करके मेटल प्लस चार्ज बना देगा। सिंपल एग्जांपल मैं लूं भैया, सिंपल एग्जांपल मेरा Zn जो होगा, मेरा Zn जो होगा, Zn क्या करता है, Zn जो है दो इलेक्ट्रॉन लूज करता है, दो इलेक्ट्रॉन लूज करेगा और क्या बना देता है, Zn टू प्लस चार्ज बना देता है। तो इस साइड में क्या हो गया, ऑक्सीडेशन हो रहा है। तो ऑक्सीडेशन के कारण जो पोटेंशियल क्रिएट होता है, जो विभव क्रिएट होता है बेटा, उसी को हम लोग बोलते हैं ऑक्सीडेशन विभव। क्या बनेगा, ऑक्सीकरण विभव बोलेंगे। ठीक है, क्लियर है सारे बच्चों को ये सारी चीजें जो है क्लियर होगी एकदम अच्छे तरीके से। ठीक है, अब देखो भैया इलेक्ट्रोड का जो भार होता है बच्चा, जो इलेक्ट्रोड रहता है उसका जो वेट होता है वो क्या होता है, यहाँ पे कम होता जाता है, क्योंकि यहाँ से इलेक्ट्रॉन की लॉस होती रहती है। इलेक्ट्रॉन का लॉस होता है किसके कारण, ऑक्सीकरण के कारण, ऑक्सीडेशन के कारण इलेक्ट्रॉन का लॉस होता है, जिससे इलेक्ट्रोड का जो विभव, सॉरी इलेक्ट्रोड का जो वेट होता है वो लॉस होते जाता है, कम होते जाता है। ये तो सारी चीजें हम लोग जो है लास्ट वाले लेक्चर में बहुत अच्छे तरीके से डिस्कस किए हुए हैं, इसलिए बच्चे मैं इसको ओवरव्यू देते जा रहा हूँ, ध्यान से सुनते रहना। ठीक है, केस टू की अगर मैं बात करूं, केस टू में क्या होता था, यहाँ पे ऑक्सीडेशन जो है इलेक्ट्रॉन जो लिया हुआ है, यहाँ से जो इलेक्ट्रॉन लिया हुआ है उसको कॉपर क्या करता था बेटा, कॉपर टू प्लस चार्ज क्या करता था, एक्सेप्ट करता था, एक्सेप्ट करता था, और एक्सेप्ट करने के बाद जो है क्या बनाता था, कॉपर बनाता था, मेटल बनाता था, कॉपर मेटल बनाता था, इस तरीके से। मतलब यहाँ पे देखो जो हमारा एन प्लस है, एम एन प्लस, इसको जनरल फॉर्म में इसी तरीके से लिख सकते हैं बच्चे, जनरल फॉर्म है। ठीक है, ये जो लिख रहा है ना, ये दिख रहा है आपको, ये जनरल फॉर्म बोला जाता है इसको। क्लियर, समझ में आया? अब भैया यहाँ पे इलेक्ट्रोड का भार की अगर मैं बात करूं तो यहाँ पे इलेक्ट्रोड का भार जो है बढ़ता है, क्योंकि यहाँ से इलेक्ट्रॉन जो है, इलेक्ट्रॉन कॉपर टू प्लस चार्ज को जो है एक्सेप्ट कराता है। क्या करता है बेटा, उसकी ओर अट्रैक्ट होता है, और अट्रैक्ट होने के कारण वहां पे बच्चे वो जमाव हो जाता है। किसका, कॉपर टू प्लस चार्ज का जमाव हो जाता है इलेक्ट्रोड पे, कैथोड के रॉड पे। क्लियर सारे बच्चों को? ये सारी चीजें मैं जो बोल रहा हूं ना बेटा, अगर आप लोग जो है विद्युत रासायनिक सेल जो मैंने बताया हुआ है दो लेक्चर्स में, अगर वो आप उसको देख के आए होगे तो आप इसको जो है रिलेट कर पाओगे, समझ पाओगे। ठीक है, अगर जिन बच्चों ने नहीं देखा होगा तो कृपया करके बच्चे वो दो लेक्चर देख लीजिए, तभी जाके ये चीजें समझ आएगी जो मैं अभी बोल रहा हूं। क्लियर बच्चे? ठीक है, अब देखो भैया यहाँ पे क्या था, और रिडक्शन हो रहा था, रिडक्शन अपचयन हो रहा था, तो अपचयन के कारण जो पोटेंशियल क्रिएट होता है उसको हम बोलेंगे अपचयन विभव। क्या बोलेंगे बेटा, अपचयन विभव। ये सारी बातें एकदम सारे बच्चों को क्लियर होगी एकदम मस्त तरीके से। ठीक है, अब भैया एक और यहाँ पे टर्म आपको जो इंट्रोड्यूस कराना चाहूंगा। देखो ऑक्सीकरण जो विभव होता है, यहाँ पे ऑक्सीकरण विभव जो होगा, यहाँ पे बेटा ऑक्सीकरण के साथ साथ जो होता है रिड्यूसिंग भी होता है। क्या होता है बेटा, रिड्यूस भी होता है, उसको हम बोलेंगे रिड्यूसिंग पोटेंशियल। क्या बोलेंगे भैया, रिड्यूसिंग पोटेंशियल। ठीक है, रिड्यूसिंग पोटेंशियल, पोटेंशियल। ठीक है, यहाँ पे भी बेटा सेम जो है अपचयन विभव के साथ साथ जो है ऑक्सीकरण विभव भी क्रिएट होता है, ऑक्सीकरण विभव भी क्रिएट होता है। सारे मैं बताऊंगा, फिलहाल अभी इतना समझ लो कि क्रिएट होता है, ठीक है, बनता है। अब देखो भैया, हाँ बच्चे, तो अपन जो है लास्ट वाले लेक्चर के अंदर बहुत ही अच्छे तरीके से जो है एक फॉर्मूला देखे हुए, तो क्या फॉर्मूला है बच्चा, वो जो E cell, E cell is equal to E cathode, E cathode minus E anode, ये फॉर्मूला अपन जो है देखे हुए हैं। ये वाला जो फॉर्मूला बच्चे ये देखे हुए हैं, लेकिन वहां पे आरपी और आर जो है ओएस नहीं लिखा हुआ था, सॉरी ओपी नहीं लिखा हुआ था। क्लियर, आरपी और ओपी क्या है मैं बताऊंगा, ध्यान से सुनते रहना बस बच्चे। ठीक है, देखो हम जो है एक स्टैंडर्ड फॉर्मूला लेके बात करूं, अगर मेरे को जो है किसी भी पूरे ओवरऑल सेल की ओवरऑल सेल की एनर्जी की बात करनी हो तो एनर्जी की बात करनी हो तो मैं क्या करूंगा भैया, इलेक्ट्रोड के सॉरी ऑक्सीडेशन स्टेट में, ठीक है, लेफ्ट हैंड साइड पे जो ऑक्सीडेशन पोटेंशियल होगा, क्या होगा बेटा, ऑक्सीडेशन पोटेंशियल, जिसे मैं बोलूंगा ऑक्सीकरण विभव। मैं बार बार यूज कर रहा हूं बेटा, तो आपको जो है कभी भी कंफ्यूज नहीं होना है, ठीक है। अगर मैं हिंदी में टर्म यूज करूं या फिर english में टर्म यूज करूं तो आपको दोनों चीजों को आपको समझ के चलना होगा। क्लियर बच्चे, कंफ्यूज नहीं होने, ठीक है। देखो ऑक्सीडेशन पोटेंशियल की अगर मैं बात करूं, जहां पे ऑक्सीकरण विभव की मैं बात करूं तो ऑक्सीकरण विभव प्लस क्या होगा, रिडक्शन पोटेंशियल, वो दोनों को जब मैं जोड़ दूंगा तो मेरे को पूरा ओवरऑल जो है सेल की एनर्जी मिल जाएगी, ओवरऑल सेल की एनर्जी मिल जाएगी। लेकिन मैं यहाँ पे बोल दूं, स्टैंडर्ड केस की बात कर दूं, जहां पे आईयूपैक जो है अपना हिस्सेदारी निभाता है और बोलता है कि हमारा जो होगा, ठीक है, आईयूपैक क्या है भैया, आईयूपीएसी से मैं बोलता हूं, ठीक है, आईयूपैक बोल दूंगा तो देखो भाई अपने पास जो है सिंपल सा फंडा है, अगर मैं बोलूं, ठीक है, आईयूपीएसी बोल देता है ई नॉट, ठीक है, सॉरी बोलते हैं इसको, ठीक है, हाँ अपन अगर जो है अगर बोल दें, ठीक है, आईयूपैक क्या बोलता है भैया, आईयूपैक क्या बोलेगा, ई सेल जो होगा बेटा, ई सेल, या फिर मैं बोलूं ई जो है ऑक्सीडेशन पोटेंशियल जो होता है, ऑक्सीडेशन पोटेंशियल, ये जो है ऑक्सीडेशन पोटेंशियल जो है ई जो है रिडक्शन पोटेंशियल के इक्विवेलेंट क्रिएट होगा। क्या होगा बच्चा, इक्विवेलेंट क्रिएट होगा, मतलब दोनों जो है बराबर होने वाले हैं, दोनों जो बराबर होने वाले हैं, ठीक है, समझ में आया। अगर मैं ई ऑक्सीडेशन पोटेंशियल की बात करूं, ई ऑक्सीडेशन पोटेंशियल जो है E minus of reduction potential होगा क्या, बिल्कुल बच्चे ऐसे ही हो सकता है। तो मैं क्या लिख दूं, क्या मैं लिख दूं, देखो भैया E reduction potential cathode, E reduction potential cathode, देखो यहां से ही आया बच्चे, ठीक है, यहां से ओपी को मैं क्या लिख सकता हूं, ओपी को ई माइनस रिडक्शन पोटेंशियल लिख सकता हूं, तो मैं क्या लिख दूं, ई रिडक्शन पोटेंशियल, ठीक है बच्चे। अब ये ऑक्सीडेशन पोटेंशियल कहां पे हो रहा है, ये जो ऑक्सीडेशन पोटेंशियल हो रहा है बेटा, ये कहां पे हो रहा है, एनोड पे। कहां पे हो रहा है बेटा, एनोड पे। अब मैंने अभी अभी बोला हुआ है कि एनोड पे ऑक्सीडेशन पोटेंशियल होता है और वो जो उसका नेगेटिव होता है, ठीक है, नेगेटिव होता है, किसका नेगेटिव, रिडक्शन पोटेंशियल के, किसका बच्चा, रिडक्शन पोटेंशियल, वो भी कहां होगा, एनोड में ही होगा। किसमें होगा बेटा, एनोड में ही होगा। तो मैं इस फॉर्मूले में लिख दूं भैया, सिंपल सी बात है, E reduction potential, E reduction potential cathode minus E reduction potential cathode minus क्या होना है, ई रिडक्शन पोटेंशियल एनोड, क्या होने वाला है, रिडक्शन पोटेंशियल एनोड के बराबर होने वाला है। या फिर सिंपल एक फंडे में याद रख लो बच्चे, ठीक है, E cathode minus E anode होने वाला है, जो कि मैंने लास्ट लेक्चर में बहुत ही अच्छे तरीके से सारी चीजें एक्सप्लेनेशन दी हुआ है, ठीक है, दिया हुआ है, ठीक है, सारे बच्चों को क्लियर है। ये सारी चीजें फंडे आपको याद रखने बेटा, इसको जो है आप लोग स्टार बना के लिख लो या फिर भैया एक डब्बा बना के, जैसे भी आपकी मर्जी बच्चे, इसको क्या है लिख लेना, ठीक है, क्योंकि ये आपके लिए बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। और बच्चे जब आप जो है न्यूमेरिकल सॉल्व करोगे, न्यूमेरिकल सॉल्व करोगे तो ये फॉर्मूला आपके लिए यूजफुल होने वाला है। क्लियर, मजा आया, चलो आगे बढ़ते हैं। देखो भैया, ठीक है, इलेक्ट्रोड विभव जो होता है ना, इलेक्ट्रोड विभव को कैलकुलेशन के बेसिस पे हम लोग दो तरीके में कैलकुलेट करते हैं, सॉरी कैलकुलेट करते हैं, ठीक है, क्या करते हैं बेटा, कैलकुलेट करते हैं, गणना करते हैं। अब गणना कौन कौन से केसेस में भैया, स्टैंडर्ड केस होता है, गणना करने के हमारे पास जो एक स्टैंडर्ड केस होता है, ठीक है, मानक विभव होता है, स्टैंडर्ड केस होता है, ठीक है, एक होता है नॉन स्टैंडर्ड केस। अब स्टैंडर्ड केस भी किस बेसिस में बात करेंगे बेटा, मानक विभव के बेसिस में, किसके, मानक विभव के केसेस में, ठीक है, स्टैंडर्ड पोटेंशियल के केसेस में, स्टैंडर्ड पोटेंशियल के केसेस में। और बात करेंगे बेटा non standard potential, non standard potential. तो स्टैंडर्ड पोटेंशियल में बेटा, ठीक है, मानक विभव में सबसे पहली जो चीज आती है बेटा वो आप लोगों को पता है, जो इस टॉपिक के अंदर अपन पढ़ने वाले हैं, जिसका नाम है सी, जिसका नाम है बेटा सी। सी मतलब भैया सिंपल सा, अगर बच्चे यहाँ पे कंफ्यूज हो, हो, हो रहे होंगे तो बच्चे ध्यान से सुन लो। सी का मतलब होता है, एस का मतलब होता है बेटा स्टैंडर्ड, एस का मतलब होता है स्टैंडर्ड, ठीक है, एस का मतलब होगा स्टैंडर्ड, ठीक है, एच का मतलब होता है हाइड्रोजन, एच का मतलब होता है हाइड्रोजन, ठीक है, हाइड्रोजन, और ई का मतलब होगा, ई का मतलब होगा बेटा इलेक्ट्रोड, क्या होगा, इलेक्ट्रोड। तो इसको मैं बोल दूंगा स्टैंडर्ड हाइड्रोजन इलेक्ट्रोड, मतलब भैया हमारा मानक हाइड्रोजन इलेक्ट्रोड, मानक हाइड्रोजन इलेक्ट्रोड यही है। इसी में क्या करेंगे बच्चे, हम लोग जो है कैलकुलेट करेंगे स्टैंडर्ड लेवल पे स्टैंडर्ड पोटेंशियल को, ठीक है। यहाँ पे जो नॉन स्टैंडर्ड कैलकुलेशन करेंगे, ध्यान सुनना, स्टैंडर्ड कैलकुलेशन में जब बोलूं, ठीक है, स्टैंडर्ड कैलकुलेशन जब मैं बोलूं तो बेटा आपको जो है हमारा जो टेम्परेचर है, हमारा जो तापमान है 298 केल्विन लेके चलना है। क्या करना है बेटा, 298 केल्विन लेके चलना है, 298, ठीक है, 273 केल्विन नहीं, 298 केल्विन स्टैंडर्ड लेवल में बात करनी है। और हमारा जो प्रेशर होने वाला है, जो दाब होने वाली बेटा 1 एटीएम लेके चलना है, और जो हमारा कॉन्सेंट्रेशन होने वाला बेटा, जो सांद्रता होने वाली है वो 1 मोलर होने वाली है। क्लियर सारे बच्चों को, ठीक है। अगर मैं नॉन स्टैंडर्ड केस की बात करूं, नॉन स्टैंडर्ड केस की बात करूं तो नॉन स्टैंडर्ड केस के अंदर सब ये चीजें हैं वो नॉट इक्वल टू हो जाएगी। क्या हो जाएगा बच्चे, नॉट इक्वल टू हो जाएगी। अगर मैं सी की बात करूं, C is not equal to 1 mole होगा, C is not equal to 1 molar होगा, ठीक है। Temperature is not equal to 298 kelvin होगा, ठीक है, 298 केल्विन। अगर मैं बात करूं प्रेशर की तो pressure is not equal to 1 ATM होगा। मतलब यहां पे नॉन स्टैंडर्ड ये किसी भी स्टैंडर्ड केस को फॉलो नहीं करेगा, ठीक है। तो इस प्रोसेस के अंदर बच्चे हम लोग स्टैंडर्ड केस के अंदर, ठीक है, मैं बता दूं, स्टैंडर्ड केस के अंदर हम, हम लोग जो है मानक हाइड्रोजन इलेक्ट्रोड के बारे में पढ़ते हैं। क्या पढ़ते हैं बेटा, मानक हाइड्रोजन इलेक्ट्रोड के बारे में पढ़ रहे होते हैं, मानक हाइड्रोजन इलेक्ट्रोड के बारे में पढ़ रहे होते हैं। और गैर जो है मानक विभव में, ठीक है, नॉन स्टैंडर्ड में हम लोग किसके बारे में पढ़ते हैं बच्चे, ठीक है, यहाँ पे नर्नस्ट, नर्नस्ट, ठीक है, नर्नस्ट समीकरण के बारे में पढ़ते हैं। किसके, नर्नस्ट समीकरण के बारे में पढ़ते हैं। तो यहां से सारे बच्चों को क्लियर हुआ होगा कि चीजें कैसे आई है, कैसे रिलेट करते चलना है अपन को, ठीक है। कोई भी चीजें कहीं से भी नहीं आई है प्यारे बच्चों, ठीक है, आपको चीजें एकदम जो है बाई सीक्वेंस पढ़ा रहे हैं अपन, ठीक है, ध्यान से सुनना। देखो भैया, देखो हमारा जो मानक हमारा जो मानक हाइड्रोजन इलेक्ट्रोड को अपन फटाफट जो स्टार्ट करते हैं। देखो बच्चे, मानक हाइड्रोजन इलेक्ट्रोड जो है आपको 5 नंबर के लिए बेटा, ठीक है, ये जो 5 नंबर के लिए आपको जो है पूछा जाता है, पूछा जाता है बेटा 5 अंक के लिए, 5 मार्क के लिए। तो बच्चे इसको जो है बिल्कुल हल्के में नहीं लेना है अपन को, ठीक है। इससे जो हमको डायरेक्ट 5 नंबर के बड़े क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं। तो आप लोग बच्चे को समझना होगा कि चीजें कैसे होती है। अगर मैं डायरेक्ट यही बता दूं बेटा, आप कंसेप्ट रिलेट नहीं कर पाओगे।
आप कंसेप्ट रिलेट नहीं कर पाओगे। अगर रिलेट नहीं कर पाओ तो दिक्कत हो जाएगी, ठीक है। तो उसी को मैं बच्चे यहाँ पे सॉल्व करने आया हूँ, ध्यान से सुनना बच्चा। सी की मैं बात करूं, सी मतलब भैया यहाँ पे कोई लड़की नहीं समझ आएगा, ठीक है, कोई गर्ल्स की बात नहीं हो रही यहाँ पे। सी मतलब भैया स्टैंडर्ड हाइड्रोजन इलेक्ट्रोड की बात हो रही है, क्लियर सारे बच्चों को। अब देखो भाई साहब, ठीक है, यहाँ पे अगर हमको स्टैंडर्ड हाइड्रोजन इलेक्ट्रोड पढ़ना है तो वहां पे कुछ स्टैंडर्ड जो है लॉज फॉलो करने पड़ेंगे। कौन कौन से स्टैंडर्ड के बच्चे, ठीक है, गैसीय इलेक्ट्रोड लेना होगा। पहली जो केस होगी वो हमको गैसियस इलेक्ट्रोड लेना होगा, ठीक है, ऐसे इलेक्ट्रोड जिसमें गैसियस फील्ड हो तो हमको ऐसे इलेक्ट्रोड की नीड होगी, ठीक है। दूसरी चीज बच्चे, हमको जो है सारी चीजें पता है, हमारा जो प्रेशर जो है वन एटीएम होने वाला है, हमारा जो सॉल्यूशन होगा, हमारा जो सॉल्यूशन होगा, ठीक है, जो विलयन होगा, जो हमारा गैसियस इलेक्ट्रोड जिस विलयन में डिप्ड होगा, ठीक है, जिस विलयन में जो है रखा जाएगा, तो वो विलयन कैसे होना चाहिए बच्चा, हाइड्रोजन प्लस वाला होना चाहिए, हाइड्रोजन प्लस चार्ज वाला होना चाहिए। तो क्या मैं यहाँ पे सर, तो किसी बच्चों को जो है यहाँ पे दिमाग आएगा, ठीक है, कि मैं हाइड्रोजन प्लस चार्ज वाला कौन से ऐसा सॉल्यूशन ले लूं सर, तो मैं बताऊंगा बच्चे कौन सा सॉल्यूशन लेना है, फिलहाल अभी इतना जान लो, ठीक है। देखो भाई, हमारा जो टेम्परेचर है वो टू नाइनटी एट केल्विन हो, जैसे कि हमको पता है, ठीक है, प्रेशर जो है वन एटीएम और हमारा जो कॉन्सेंट्रेशन है बच्चा वन मोल होना चाहिए। क्लियर सारे बच्चों को, यह होगा स्टैंडर्ड कंडीशन, ये होगा स्टैंडर्ड कंडीशन, ठीक है। चलो बच्चे स्टार्ट करते हैं। अब देखो भाई, इस तरीके से आपको पूरा सेटअप दिख रहा है, पूरा ताम झाम दिख रहा है, किसका मानक हाइड्रोजन इलेक्ट्रोड, जिसको अपन बोलते हैं सी, जिसको अपन बोलते हैं बेटा सी, ठीक है, सी भी बोलते हैं। अगर एग्जाम्स के अंदर ऐसा लिखा हुआ मिले ना तो कोई भी कंफ्यूज नहीं होगा, सी बोलेंगे बेटा इसको, ठीक है, सी भी बोलते हैं, ठीक है। अब देखो बच्चे, इस जो है ट्यूब के अंदर ध्यान से देखते जाना बच्चा, ठीक है, आपको इस तरह के सेटअप दिख रहा है। इस सेटअप को कैसे बनाएंगे सर, इसको सेटअप में कुछ नहीं बच्चा, एकदम कुछ नहीं, इसलिए मैं इसको पहले से बना के रखा हुआ हूं, ठीक है। जो को मुझे लगा था कि जिसको आपको पढ़ने में थोड़ी सी दिक्कत हो जाएगी, जैसे कि हाइड्रो गैल्वेनिक सेल, तो उसको मैंने पूरे की पूरे ड्रॉ करके बनाया था। क्या बच्चा था, पूरा का पूरा आपको जो है वन बाय वन सीक्वेंस की तरह मैंने क्या किया था, ड्रॉ करके बताया था। लेकिन इसको बच्चे ये बहुत ईजी है, तो आप इसको समझ पाओगे। ध्यान से देखना बच्चे, यहाँ पे एक कंटेनर रखा जाएगा, यहाँ पे एक, एक कंटेनर में क्या होगा बच्चा, एक लिक्विड होगा, और लिक्विड हमारे पास यहाँ पे पड़े हुए हैं। लिक्विड क्या होना चाहिए, हाइड्रोजन प्लस वाला विलयन होना चाहिए, हाइड्रोजन प्लस वाला सॉल्यूशन होना चाहिए। तो हाइड्रोजन प्लस वाला सॉल्यूशन क्या कौन होता है, HCl। क्या होगा बेटा, HCl। जब मैं HCl की बात करूं, HCl की बात करूं, HCl के विलयन की बात करूं, तो HCl कैसे डिसोसिएट होता है, H प्लस चार्ज में, और जो होता है Cl माइनस चार्ज में, तो मेरे को H प्लस वाला सॉल्यूशन मिल जाएगा, H प्लस H प्लस वाला सॉल्यूशन मेरे को मिल जाएगा। तो क्या सर किसी बच्चों में दिमाग आ रहा होगा बेटा, क्या मैं H2SO4 ले लूं, H2SO4 ले सकता हूं सर? बिल्कुल आप H2SO4 ले सकते हो, लेकिन बच्चे यहाँ पे कंसंट्रेशन थोड़ी सी ऊपर नीचे हो जाती है, ठीक है, इसलिए हम H2SO4 को यहाँ पे कंसीडर नहीं कर रहे हैं। H2SO4 के लिए यहाँ पे स्टैंडर्ड लेवल पे हमको थोड़ा सा ताम झाम करना पड़ेगा, हमको बहुत मेहनत करनी पड़ेगी, ठीक है, यहाँ पे हमको जो है बहुत निरीक्षण करना पड़ता है, इसलिए हम H2SO4 का यहाँ पे यूज नहीं कर रहे हैं। लेकिन बच्चे हम जो है HCl का यूज कर रहे हैं, तो HCl पे यहाँ फंडे पे ध्यान से देखो बच्चे, ठीक है। देखो अब HCl का मैंने क्या लिया, वन मोल कॉन्सेंट्रेशन लिया। क्या बच्चा, वन मोल कॉन्सेंट्रेशन यहाँ पे मैंने ले लिया, किसमें, एक, एक कंटेनर के अंदर वन मोल कॉन्सेंट्रेशन का HCl का सॉल्यूशन लिया, ठीक है, जो कि आपको दिख रहा है यहाँ पे। अब HCl का कॉन्सेंट्रेशन लिया तो उसके अंदर मैंने एक ट्यूब रखा, क्या रखा बेटा, ट्यूब। उस ट्यूब के अंदर जो है मैंने हाइड्रोजन गैस क्या कर दी, फिल कर दी, हाइड्रोजन गैस की फिल कर दी बेटा। तो हाइड्रोजन गैस देखो इस तरीके से यहाँ पे जो है इससे है, कोने से हाइड्रोजन गैस जो है जा रही होगी, ठीक है। अब ये हाइड्रोजन गैस कौन से प्रेशर पे जाएगी सर, वो तो अपन को पता है सर, आप मत बोलिए, ठीक है। हाइड्रोजन गैस कौन सी प्रेशर पे जाएगी, 1 एटीएम के प्रेशर पे। बेटा क्या होगा, 1 एटीएम, 1 एटमॉस्फेरिक प्रेशर पे हाइड्रोजन गैस जो है जाएगी इस ट्यूब के अंदर, ठीक है। जब इस ट्यूब के अंदर जो है चली जाएगी one sorry one ATM pressure पर, तो क्या होगा बच्चा, यहाँ पे जब गैसेस आएगी नीचे, जब गैसेस आती जाएगी बेटा, ठीक है, नीचे गैसेस जब आती जाएगी तो हम जो है यहाँ पे एक इनर्ट गैस लेने वाले, इनर्ट जो है यहाँ पे प्लेट लेने वाले, वो इस इनर्ट प्लेट का नाम क्या है बेटा, क्या है, प्लेटिनम, प्लेटिनम कोटेड एक प्लेट लेंगे। क्या होगा, प्लेटिनम कोटेड एक प्लेट लेंगे। ये प्लेटिनम कोटेड प्लेट जो है, जो HCl है, इससे क्या करेगा, रिएक्ट करेगा। क्या करेगा बेटा, रिएक्ट करेगा, और यहां से इलेक्ट्रिसिटी का कंडक्शन होना स्टार्ट हो जाएगा। ये इलेक्ट्रिसिटी का कंडक्शन जो होगा बेटा, उसके लिए अपन को जो है कुछ ना कुछ जो है ऐसे चालकता वाले तार यूज करने पड़ेंगे, या फिर बच्चे हमको जो है कुछ ऐसे जो है तामझाम लगाना पड़ेगा जिससे ये जो है यहाँ से इलेक्ट्रिसिटी का फ्लो हो पाए। तो उसके लिए बेटा अपन ने क्या किया है, एक जो है एक जो है तार का यूज किया, एक जो वायर का यूज किया जो कि भैया इलेक्ट्रिसिटी का फ्लो करा देता है। तो उसको अपन किससे जो है फिट कर दिए, किससे लगा दिया बेटा, यहाँ पे जो प्लेटिनम कोटेड जो है हमारा, जो प्लेटिनम लिए हैं, प्लेटिनम का जो टुकड़ा लिए, पन्नी लिए हुए हैं, इससे अपन जो इसको लगा दिए। क्लियर सारे बच्चों को। जब इस तरीके से जो है सेटअप होगा, इस तरीके से जब सेटअप होगा तो बेटा ठीक है, तो यहाँ से जो इलेक्ट्रिसिटी का फ्लो होना स्टार्ट होगा, इलेक्ट्रॉन का जो कंडक्शन स्टार्ट होगा, फ्लो नहीं बोल सकते हैं यहाँ पे इलेक्ट्रॉन्स का कंडक्शन होना स्टार्ट हो जाएगा, ठीक है। क्लियर सारे बच्चों को। तो ये जो पूरा का पूरा सेटअप मैंने जो बताया, इसको आप जो है इजी तरीके से अपने जो एग्जाम्स के अंदर लिख पाओगे। अगर जिन बच्चों को दिक्कत होगी, जैसे भी प्रॉब्लम होगी, तो बेटा वो क्या कर सकते हैं, नीचे जो है हमारे जो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जो नंबर आ रहा होगा उस नंबर में क्या करेंगे, कमेंट करेंगे, सॉरी हमको जो है मैसेज करेंगे, या फिर हम सीधा कॉल भी कर सकते हैं और वहां पे नोट्स की डिमांड कर सकते हो, ठीक है। आप कहा का बेटा नाम नोट्स की डिमांड कर सकते हो, वहां पे मेरे हैंड रिटन नोट्स जो है आपको मिलने वाले हैं। क्लियर सर बच्चों को एकदम अच्छे से समझ आया। चलिए आगे बढ़ते हैं। देखो भाई साहब, ठीक है, सिंपल सी बात है, ये हमारा हाइड्रोजन जो इलेक्ट्रोड है, स्टैंडर्ड हाइड्रोजन जो इलेक्ट्रोड है, इस तरीके से पूरा का पूरा एक्टिविटी होने वाली, क्रियाकलाप होने वाली है। अब इसको रिप्रेजेंट कैसे करेंगे, जैसे कि हम लोग रासायनिक सेल को रिप्रेजेंट कर रहे थे, दर्शा रहे थे, उसी प्रकार से इसको भी दर्शाने वाले हैं। बेटा क्या दर्शा दर्शाने वाले हैं, देखो भाई पूरा हम प्लेटिनम की अगर कोटेड प्लेट की मैं बात करूं, ठीक है, पन्नी की बात करूं, प्लेटिनम कोटेड के बाद मैं एक जो है लाइन लगा दूंगा, ठीक है, एक क्या कर दूंगा, एक सिंगल जो है लाइन लगाऊंगा, यहाँ पे सॉल्ट ब्रिज तो यूज नहीं हो रही, ठीक है, हम सिंगल लाइन की बात करेंगे। अब जहां पे बच्चे एक सिंगल लाइन है, मतलब यहां से जो हमारा हाइड्रोजन गैस है, हाइड्रोजन गैस जो है H प्लस चार्ज में, ठीक है, H प्लस चार्ज, हमारा जो हाइड्रोजन गैस है बेटा वो H प्लस चार्ज में कन्वर्ट हो जाता है। किसमें बच्चे, H प्लस चार्ज में कन्वर्ट होता है। तो कभी कभी बुक के अंदर बेटा ये आपको जो है थोड़ा सा जो है प्लेटिनम जो है यहाँ पे मैं सामने में लगा के रखा हूं, तो उसका जो है कभी कभी पीछे में भी लगा रहता है, तो यहाँ पे कोई भी दिक्कत लेने वाली बात नहीं है, सब बच्चे एक ही जैसे हैं। क्लियर सारे बच्चों को समझ में आया? क्लियर है सारे बच्चों को ये सारी चीजें बहुत अच्छे से क्लियर हुई होगी, ठीक है, उम्मीद कर रहा हूं। चलिए बच्चे अब थोड़ा सा आगे बढ़ते हैं, इसके जो है कुछ यूजेस के बारे में बात करते हैं कि ये एक्चुअल सेल के अंदर कैसे काम करेगा, ठीक है बच्चे, एकदम बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट। अगर आप ये लिख के आओगे तो आपको भैया पांच नंबर कहीं नहीं गए हैं, एकदम अच्छे तरीके से बस लिखना, कुछ दिक्कत नहीं आएगी, सही है, समझ में आया। चलिए आगे बढ़ते हैं। देखो भाई साहब कि अपन ने क्या किया, हमको पता है सर एक साइड पर, लेफ्ट साइड पर क्या होता है, जिंक होता है, क्या होता है, जिंक होता है, और जिंक में क्या होता है, जिंक सल्फेट का सॉल्यूशन जो हमारे लेफ्ट साइड पे, मतलब भैया लोन हमारा शॉर्टकट क्या था भाई, हमारा शॉर्टकट क्या था, लोन था ना, लोन लेफ्ट साइड पे ऑक्सीडेशन होगा, लेफ्ट साइड पे ऑक्सीडेशन होगा, और ऑक्सीडेशन मतलब भैया वहां पे एनोड मैं बोलूंगा, अब एनोड बोलूंगा तो वहां पे इलेक्ट्रोड के अंदर कौन से चार्ज बनेगी, नेगेटिव चार्ज होगी, नेगेटिव इलेक्ट्रोड होगा। क्लियर सारे बच्चों को ये सारी चीजें मैंने बता रखी है। तो भैया देखो ध्यान से, इस लेफ्ट साइड पे क्या हो रहा है, हमारा जिंक का रॉड जो है वापस से जिंक सल्फेट के सॉल्यूशन के अंदर डिप्ड रखा हुआ है, रखा हुआ है। वापस से क्या हुआ, एक माध्यम पे हमारा जो एक परिपथ बनाया है, वो इस परिपथ में मैंने यहाँ पे जो है बल्ब लगाया हुआ था बेटा, यहाँ पे मैंने क्या लगा दिया, पोटेंशियल, हमारा जो वोल्ट मीटर लगा दिया, क्योंकि वहां से हमको जो है पोटेंशियल डिफरेंस जो है मेजर करना है, हमको जो है मापना है। क्लियर सारे बच्चों को, इसलिए मैंने यहाँ पे वोल्ट मीटर लगा के रखा है। अब वोल्ट मीटर जब लगाया बेटा, ठीक है, तो इसका एक साइड को मैंने क्या कर दिया, मानक हाइड्रोजन इलेक्ट्रोड सी से जो है कनेक्ट कर दिया, ठीक है, मानक हाइड्रोजन इलेक्ट्रोड सी से मैंने कनेक्ट कर दिया। जब सी से कनेक्ट किया बच्चे तो यहां से जो है इलेक्ट्रॉन निकलेगी, यहां से इलेक्ट्रॉन निकलेगी। इलेक्ट्रॉन कैसे निकलता है सारे बच्चों को पता है। जब यहां से इलेक्ट्रॉन निकलेगी तो ये पूरा पर करंट बच्चे फ्लो होगा, पूरा करंट जो है फ्लो होगा, ठीक है। यहां से सारा हमारा जो हाइड्रोजन का, सॉरी इलेक्ट्रॉन्स का जो हाइड्रोजन नहीं भैया, इलेक्ट्रॉन से क्या होगा, एब्जॉर्प्शन होगा। एब्जॉर्प्शन सारे जो वही प्रोसेस है जो मैंने बताया हुआ है रासायनिक सेल के अंदर, तो सारे काम झाम यहीं पे होने वाले हैं। और उसके बाद मेरे प्यारे बच्चों, उसके बाद यहाँ पे क्या होने वाला है, जो हमारा जो ये वोल्ट मीटर है, वोल्ट मीटर क्या करेगा, फ्लक्चुएट करेगा बेटा। कभी इस तरीके ये जो दोनों इस साइड से फ्लक्चुएट करते रहेगा, और जब फ्लक्चुएशन होगा बेटा, ठीक है, जब फ्लक्चुएशन होगा तो फ्लक्चुएशन हमारा जो है जिंक के लिए, ठीक है, फ्लक्चुएशन हमारा जिंक के लिए माइनस सेवन, माइनस सेवन, ठीक है, sorry minus zero point seven six volt पर आके रुकता है। जब ये जो आप पूरा तामझाम करते हैं, जब ये पूरा सेटअप बनाते हैं, तो हमारा जो वोल्ट मीटर है बेटा, ठीक है, ऐसे फ्लक्चुएट होता रहता है, ऐसे घूमते रहता है। घूमने के बाद बेटा जब ये स्थिर होता है तो minus zero point seven six volt पे आके रुकता है। किसके लिए बच्चे, जिंक के लिए मैंने बात किया। किसके लिए बच्चा, जिंक के लिए मैंने बात किया, जिंक के रॉड के लिए। लेकिन यही बच्चे कॉपर के लिए चेंज हो जाता है, ठीक है, कॉपर के लिए क्या होता है, चेंज हो जाता है। कॉपर के लिए हम कैसे बनाएंगे, कॉपर के लिए बहुत ईजी इसी तरीके से बनाएंगे, ठीक है। ये जो मानक हाइड्रोजन इलेक्ट्रोड, इसको मैं क्या कर दूंगा, यहां पे रख दूंगा, और इस साइड में मेरा क्या होता है बेटा, कॉपर होता है, जो कि आप लोग इजिली बना पाओगे, इसलिए मैं उसको वहां पे ड्रॉ नहीं किया हूं। क्लियर सारे बच्चों को, ठीक है। तो यहाँ पे क्या होगा, सिर्फ चेंज हो जाएगा। और कॉपर के लिए मेरे को क्या मिलेगा, मेरे को कॉपर के लिए बच्चे, ठीक है, कॉपर के लिए जो रेशियो है, ये जो सारे प्रॉब्लम है वो चाहे चेंज हो जाएगी, क्या होगी बच्चे, चेंज हो जाएगी। इसके लिए जो वैल्यू मैंने बोला हुआ है, इसके लिए जो वैल्यू मैंने बोला हुआ है बेटा वो क्या था, ठीक है, ई से ई not cell, ठीक है, इसके लिए ई not cell का जो वैल्यू है बच्चे वो क्या होने वाला है जिंक के लिए, किसके लिए बच्चे, जिंक के लिए जो है minus zero point seven six volt होने वाला है। और कॉपर के लिए मेरे प्यारे बच्चों क्या होना है, जीरो पॉइंट थ्री फोर वोल्ट होने वाला है, जो कि हम लोग जो है इसको माप के, जी साइंटिस्ट थे बेटा, ये जो है प्रॉपर जो है कैलकुलेशन के बाद आया, ठीक है, हम लोग यहाँ पे कुछ भी नहीं रखे हैं, ये प्रॉपर कैलकुलेशन के बाद ये आया हुआ है, ठीक है। हम लोग रासायनिक सेल के अंदर ये दो चीजें पढ़ते हैं, इसलिए इसका कैलकुलेशन मैंने यहाँ पे बता दिया। क्लियर सारे बच्चों को एकदम समझ में आया। अब वोल्ट मीटर की रीडिंग की मैं बात करूं बेटा, जब भी हम स्टैंडर्ड केस में वोल्ट मीटर की रीडिंग करते हैं या फिर हमको ई सेल जो है निकालना होता है, ई सेल निकालना होता है, तो हम क्या करेंगे, हम जो है ई सेल में हमका फॉर्म, हमारा जो फॉर्मूला है वो क्या है, E cathode minus E anode होता है, E cathode minus E anode होता है। तो इस केसेस में हम लोग सिर्फ और सिर्फ बेटा यहाँ पे ई नॉट लगा देंगे। क्या लगा देंगे बेटा, ई नॉट। किस किस केस में, ये केस होने वाला है बेटा स्टैंडर्ड केस में, स्टैंडर्ड केस में एसटीडी लिखा मतलब स्टैंडर्ड केस में, ठीक है। मानक जो है, हम मानक पोटेंशियल के केस में हम जो है इस, इस तरीके से फॉर्मूला यूज करेंगे, कौन सा, E naught cell, E naught cell is equal to E naught cathode minus E naught anode, E naught cathode minus E naught anode. Clear सारे बच्चों को? ये आप फॉर्मूला यूज करिए किसके लिए, स्टैंडर्ड केस के लिए, स्टैंडर्ड केस के लिए। मैंने बार बार बोला बेटा स्टैंडर्ड केस के लिए यूज करना है, ठीक है। एग्जाम में जब क्वेश्चंस आएंगे, न्यूमेरिकल जब आएंगे बेटा, तो इससे जो है आपको क्लियर लिखा होगा कि कौन सा है, हम जो मानक इलेक्ट्रोड लेने वाले हैं या फिर जो है नॉर्मल जो है रासायनिक सेल की बात हो रही होती है। क्लियर सारे बच्चों को समझ में आया? चलिए बच्चे आगे बढ़ते हैं। देखो भैया मैंने आपको अभी अभी बोला हुआ है, मैंने आपको अभी अभी जस्ट बोला हुआ है क्या बच्चे, कि हमारा जो ई नॉट सेल जो होता है वहां पे जो जिंक जो होता है, जिंक टू प्लस चार्ज होता है, जिंक में चेंज हो जाता है क्या बच्चे, जिंक टू प्लस, सॉरी जो जिंक होता है जिंक टू प्लस चार्ज में चेंज होता है, और साथ ही साथ जो हमारा हाइड्रोजन जो होता है एच प्लस चार्ज होता है बच्चे, एच में चेंज होता रहता है, ठीक है, हाइड्रोजन गैस में चेंज होता है, मतलब हाइड्रोजन गैस भैया एच प्लस चार्ज में कन्वर्ट होता रहता है, ठीक है, ऑक्सीडाइज होता रहता है, सॉरी रिड्यूस होता रहता है, ऑक्सीडाइज नहीं रिड्यूस होता रहता है। क्लियर सारे बच्चों को? अब देखो यहाँ पे ई जो ई नॉट सेल होगा, ई नॉट सेल होगा तो यहाँ पे E naught Z N two plus charge हमारा जेड एन होने वाला था। अगर इसको मैं कैलकुलेशन बात करूं तो वापस मैं बेटा आपको बता दे रहा हूं, अभी अभी मैंने जो आपको बताया भी हुआ है, ठीक है। जिंक के लिए जो ई नॉट सेल जो होता है minus minus seven six volt होता है, क्या बच्चे, माइनस सेवन सिक्स वोल्ट होता है। और कॉपर के लिए बच्चे क्या होता है, जीरो पॉइंट थ्री फोर वोल्ट होता है, क्या बच्चे, जीरो पॉइंट थ्री फोर वोल्ट होता है। तो ये कैलकुलेशन बच्चे आपको जो है याद रखना है, और इसी को बच्चे आपको अभी कभी भी डैनियल सेल के फॉर्मेट में भी पूछ सकता है, डैनियल सेल का डेनियल सेल करके पूछे तो भी यही हमको जो है आप पोटेंशियल मिलने वाले, यही जो है वोल्ट मिलने वाला, यही जो रेशियो है सारे मिलने वाले हैं। कभी भी आपको कुछ भी पूछे भैया, कोई भी यहाँ पे कंफ्यूज नहीं होना है, ठीक है बच्चे, समझ में आया। अगर इसकी नोटेशन की मैं बात करूं तो हमारा जिंक जो होता है जिंक टू प्लस चार्ज में कन्वर्ट होता है, ठीक है। मैं किसकी बात करूं, डेनियल सेल की बात करूं बेटा, ये जो नोटेशन है किसके लिए, डेनियल सेल के लिए, ठीक है। डेनियल सेल या फिर भैया गैल्वेनिक सेल, वोल्टी सेल, आप कुछ भी बोल सकते हो, ठीक है। देखो जिंक में क्या होगा, जिंक टू प्लस चार्ज में कन्वर्ट होता है और कॉपर टू प्लस चार्ज क्या होता है, कॉपर में कन्वर्ट होता है, ये अपन को पता है, ठीक है। तो जिंक जो है हमको जो यहाँ पे ई नॉट सेल अगर निकालना होगा, ई नॉट सेल स्टैंडर्ड केस में बात करनी होगी, तो अगर, अगर इसको मैं कैलकुलेशन करूं, कैलकुलेशन करूं तो क्या होगा बेटा, E naught cell cathode, E naught cell cathode minus E naught, E naught cell anode, ये अपन को पता है, ठीक है। कैथोड में क्या होता है बच्चे, जो कॉपर टू प्लस चार्ज होता है कॉपर में कन्वर्ट होता है और वहां से हमको क्या मिलती है, जीरो पॉइंट थ्री फोर वोल्ट मिलता है, जीरो पॉइंट थ्री फोर वोल्ट मिल रहा होता है, ठीक है। और हमारा जो जिंक जो होता है, जिंक के साइड पे बच्चे हमको minus zero point seven six volt मिलता है। अभी अभी हमने कैलकुलेशन देखा हुआ है, ठीक है। अभी हमारे जो है स्टैंडर्ड केस पे अपन बात किए हुए हैं, सभी सारी चीजें पता है अपन को, ठीक है। जब यहाँ पे कैलकुलेशन करते हैं बेटा, ठीक है, ये माइनस माइनस का प्लस हो जाएगा, जब इसको अपन ऐड करेंगे तो हमको स्टैंडर्ड केस में डैनियल सेल का जो वोल्ट मिलने वाला है बेटा, डैनियल सेल का जो पोटेंशियल मिलने वाला है वो क्या होने वाला है, वन पॉइंट वन वोल्ट मिलने वाला है। क्या बच्चे 1.1 वोल्ट मिलने वाला है किसके लिए, स्टैंडर्ड केस में, स्टैंडर्ड केस में डैनियल सेल की वैल्यू, डैनियल सेल की जो आप पोटें-, जो पोटेंशियल इसकी जो है 1.1 जो है वोल्ट मिलने वाली है। क्लियर सारे बच्चों को, बहुत अच्छे तरीके से सारे बच्चे को क्लियर हुआ होगा, ठीक है। अगर किसी भी बच्चों को किसी भी कंसेप्ट के ऊपर जो डाउट हो रहा होगा बच्चे, तो आप जो है कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हो, ठीक है बच्चे। तो इस प्रकार से बच्चे अपने पूरा का पूरा जो है ओवरऑल मानक हाइड्रोजन इलेक्ट्रोड पढ़ लिया, इसके अंदर कौन कौन से ऐसे कंसेप्ट आते हैं, ऐसे कौन कौन से जो है बारीक चीजें हैं, वो सारी चीजें यहाँ पे डिस्क्लोज कर चुके हैं, सारी चीजें पढ़ चुके हैं। अगर इसके अंदर किसी भी चीजों को बच्चे किसी भी तरीके से किसी भी बच्चे को जो है डाउट होगा या फिर कोई परेशानी होगी तो वो बच्चे क्या करेंगे, कमेंट सेक्शन में जाके पूछ सकते हैं, या फिर बच्चे जो है हमारे जो नंबर है कॉन्टैक्ट नंबर डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आ रहा होगा, वहां पे बच्चे नोट्स जो है जो नोट्स की डिमांड कर सकते हो, नोट्स जो है ले सकते हो। क्लियर सारे बच्चों को, ठीक है। अगर किसी भी तरीके से कहीं पे दिक्कत होगी तो आप लोग बच्चे निश्चिंत होकर पूछिएगा, ठीक है। तो अभी के लिए बच्चे ये वीडियो हम जो यहीं पे खत्म कर रहे हैं। आने वाले लेक्चर के अंदर बेटा हम लोग जो है कोरोजन पढ़ने वाले हैं, संक्षारण पढ़ने वाले हैं। तो अभी के लिए बच्चे ये वीडियो यहीं पे खत्म करते हैं। धन्यवाद।